Hello and welcome students, उम्मीद करता हूं भाई आप सभी लोग अपने अपने घरों में एकदम तगड़े होंगे और रेगुलर स्टूडेंट्स ने 11th स्टैंडर्ड स्टार्ट कर दिया होगा और जो Class 10 के Repeaters हैं उन्होंने अपनी पढ़ाई चालू कर दी होगी। आप लोगों की एग्जाम फिफ्टींथ ऑफ जुलाई से है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे comment box में COMMENT किया कि सर प्लीज SCIENCE के लिए भी बता दो कि कौन से चैप्टर्स करने चाहिए जिससे हम पास भी हो जाएं और अच्छे MARKS स्कोर कर लें। आपको मैंने इस वीडियो में बताया था कि अगर आपको Maths में पास होना है और अच्छे MARKS स्कोर करने हैं तो कौन से चैप्टर्स करने चाहिए। अगर आपने नहीं देखा तो वीडियो के लिंक यहाँ पे दे दिए, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं, वहां पे भी वीडियो की लिंक आपको मिलेगी। आज हम बात करेंगे कि अगर आपको SCIENCE में पास भी होना और अच्छे MARKS स्कोर करने हैं तो कौन से चैप्टर्स करने चाहिए। अब एक बात आप समझ लो कि आपके पास टोटल 15 डेज हैं। आज 27 जून है, 15 जुलाई को आपकी एग्जाम है, आपके पास टोटल 16 टू 17 डेज है। अब आप 16 टू 17 डेज के अंदर सारे चैप्टर्स तो नहीं कर सकते, SCIENCE का पूरा सिलेबस कंप्लीट नहीं कर सकते, आपको कुछ सिलेक्टेड चैप्टर्स ही करने पड़ेंगे। तो आपको वही करने जिसमें से बहुत ज्यादा MARKS का पूछा सकता है और आप लोगों को आसानी से लर्न हो जाए और आसानी से आप लिख दो। तो सबसे पहले स्टार्ट करते केमिस्ट्री से। तो आपको सबसे पहले chapter 1 chemical reaction and equations कर लेना है। इसके अंदर बहुत ही इजी चैप्टर है आपका, जो दो पार्ट में डिवाइड कर दो आप इसको। सबसे पहला पार्ट में बैलेंसिंग है और दूसरे पार्ट में टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन है। ये दो टॉपिक कर लो, आपका गेम ओवर, जिसमें से 3 से 4 मार्क्स का कंटेंट आपको पूछा जाएगा। Chapter 2 acid bases and salts, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको पूरा लर्न कर लो, जहां पे आपके पास केमिकल रिएक्शंस हैं इन दोनों के, सबके हैं। इसके बाद पीएच स्केल के बारे में है, इंपॉर्टेंस ऑफ पीएच है, तो ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो कर लो, जिसके अंदर से आपको 5 से 6 मार्क्स का कंटेंट देखने को मिलेगा। इसके बाद अब चैप्टर 5, 3 4 नहीं करना है, metals and non metals, carbon and its compounds नहीं करना है, सीधे फिफ्थ चैप्टर पे बढ़ जाओ, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, बहुत ही इजी चैप्टर है, आपको 3 थियरी पढ़नी है और फिर ट्रेंडिंग पढ़ना है कि आप पीरियोडिक टेबल में किस तरीके की कैरेक्टर्स बदलते हैं, जिसके अंदर से वापस 3 से 4 मार्क्स का कंटेंट आ सकता है। इसके बाद चैप्टर 6 बायोलॉजी में बढ़ जाना है। चैप्टर 6 लाइफ प्रोसेस, ये one of the important chapter है बायोलॉजी का, जिसको पूरा कर लेना है, जिसके अंदर सिर्फ 4 लाइफ प्रोसेस है और इसमें से एक 4 मार्क का कंटेंट भी पूछा जाता है, 4 मार्कर भी आता है, जिसका अगर ओवरऑल बात करूं तो 7 से 8 MARKS का कंटेंट पूछा जाएगा। इसके बाद बायोलॉजी में आपको चैप्टर 7 नहीं करना, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन नहीं करना। चैप्टर 8 पे बढ़ जाओ, हाउ डू ऑर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस, ये अगेन एक one of the important chapter है बायोलॉजी का, जिसमें आपको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ज्यादा करना है, जिसके अंदर वापस आपको 6 से 7 MARKS का देखने को मिलेगा। बायोलॉजी आपका कंप्लीट। इसके बाद chapter 10 light reflection and refraction, ये फिजिक्स का one of the important chapter है, जिसके अंदर से 6 टू 7 मार्क का कंटेंट आता है, इसको तो आप पूरा ही कर लो, कुछ भी मत छोड़ना। इसके बाद फिजिक्स में आपको 11 चैप्टर छोड़ देना है, human eye and colourful world. Chapter 12 पे बढ़ जाओ, इलेक्ट्रिसिटी, ये भी one of the important chapter है, ये पूरा चैप्टर आप कर लो, जिसके अंदर वापस आपको 6 से 7 MARKS का कंटेंट पूछा जाएगा। इसके बाद चैप्टर 13 magnetic effects of electric current, इसको पूरा नहीं करना है, मिड से लेके लास्ट तक करना है। जब से ये रूल चालू हो जाते हैं, राइट हैंड थंब रूल, फ्लेमिंग के रूल्स, यहां से आपको पढ़ना स्टार्ट करना और लास्ट तक, जिसके अंदर वापस आपके 4 टू 5 MARKS का कंटेंट देखने को मिलेगा। अगर आप इन सबको ऐड करते हैं तो टोटल 40 मार्क्स हो जाता है, आपको 40 मार्क्स स्कोर करने मिल जाएगा। आपका पासिंग 26 है और आप स्कोर कर रहे हैं 40, सिर्फ और सिर्फ ये 8 चैप्टर में। आपके पास टोटल 16 चैप्टर्स हैं, ये 8 चैप्टर में आप 40 मार्क्स कवर कर दोगे। अगर आपने इतना कर लिया, फिर भी अगर आपको लगता है ये इनफ नहीं है और भी बहुत कुछ करना है, तो आप बायोलॉजी का एक चैप्टर ले सकते हो, चैप्टर 9 हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन। इसमें आपको सब कुछ नहीं करना, मैं सिर्फ आपको 3 टॉपिक दे रहा हूं, वही कर लो, उसमें से ही आएगा। सबसे पहले सेक्स डिटर्मिनेशन कर लो, सेकंड कर लो difference between analogous and homologous organs, और तीसरा करो एवोल्यूशन बाय स्टेजेस। इन 3 क्वेश्चन में से जरूरी एक क्वेश्चन आ जाएगा आपको। तो हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन आपको सिर्फ 3 टॉपिक करने, आपके पास टाइम मिला तो। अगर आपके पास और भी टाइम है और आपको ये इनफ नहीं लग रहा है तो चैप्टर 14, 15, 16 जो सिर्फ आपके थियोरेटिकल जैसे सब्जेक्ट को चैप्टर्स हैं, इसको आप कर लो। इसको आपको लर्न नहीं करना है, देखो मैंने लिखा है ओनली रीडिंग, सिर्फ रीड करना है। आप पेन ले सकते हैं या फिर एक हाईलाइटर लेके बैठ जाओ और जहां आपको लगे क्या यहां से 1 मार्कर पूछ सकते हैं उसको अंडरलाइन कर दो। तो एक बार पूरा रीड कर लो 14, 15, 16, फिर एक बार रिवाइज कर लेना, तो आपको इसमें से 1 मार्कर या एमसीक्यू हो गया या फिल इन the blank हो गया, वो आसानी से आएगा। तो 14, 15, 16 में सिर्फ ये करना है, और अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप अपने खुद का मैन्युफैक्चर करके लिख सकते हैं। तो कहने का मतलब अगर आपने ये 8 चैप्टर्स किए तो 40 मार्क्स स्कोर हो गए, और इतना कर लिया तो ये गारंटी है कि 45 से 60 के आसपास आप मार्क्स स्कोर कर लेंगे SCIENCE के अंदर। सिर्फ आपको इतना करना है। बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को LIKE करो, शेयर करो, COMMENT करो। ये वीडियो को शेयर करो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ जो SCIENCE की वापस एग्जाम दे रहे हैं। आपको मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home, stay safe and take care.